नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर। दोस्तों, कल हमने अपने वीडियो के अंदर एनालिसिस किया था कि बड़े प्लेयर्स जो हैं यहाँ पर कॉल राइटिंग करके बैठे हुए हैं। अठारह हज़ार चार सौ की जो है कॉल राइटिंग कर रखी थी बड़े प्लेयर ने। दोस्तों, हम लोगों ने अपने वीडियोस के अंदर हमेशा यही देखा है कि बड़ा प्लेयर किसी भी सिचुएशन में फंसा हो और बड़ा प्लेयर ने जो भी market के अंदर अपनी पोजीशंस कैरी फॉरवर्ड कर रखी हैं, उन पोजीशंस को वो प्रॉफिट में लेके आने के लिए कुछ भी कर सकता है। तो दोस्तों, आज भी वही देखने को मिला हमको कि market आज गैप अप ओपन भी हुआ, लेकिन दोस्तों क्योंकि बड़ा प्लेयर जो है आज कॉल राइटिंग की सिचुएशन में बैठा हुआ था, बेरिश ट्रेड लेके बैठा हुआ, तो गैप अप जो है सस्टेन नहीं हो पाया और market के अंदर फिर क्या हुआ ये हम सब लोग जानते हैं। दोस्तों, अगर आप हमारे फ्री Telegram channel के साथ जुड़े हुए हो तो मैंने आपको सुबह market ओपन होते के साथ ही आपको अपने Telegram channel जो इस जिस Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया भी हुआ है, ओरिजिनल चैनल ही ज्वाइन करना, क्योंकि काफ़ी फेक चैनल भी हमारे Telegram के नाम से बने हुए हैं। तो कोशिश करना कि जो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है उसी के बेसिस के ऊपर आप इस Telegram channel को ज्वाइन करें। दोस्तों, जब market ओपन हुई नौ नौ बजे छब्बीस मिनट पे मैंने आपको एग्जैक्टली बताया था कि market जो है अठारह पाँच सौ का जो है रेसिस्टेंस है और उस वक्त market अठारह हज़ार चार सौ पचास के आसपास चल रहा था और market ने हाई भी लगाया अठारह हज़ार चार सौ अस्सी के आसपास का और market हमारे रेसिस्टेंस को फेस करते हुए नीचे आ गई। और मैंने उसके बाद एग्जैक्टली पंद्रह मिनट बाद ये भी मैंने आपको रिमाइंड कराया था कि भाई एफ आई ए जो है कॉल राइटिंग की चार सौ की अठारह चार सौ की कॉल राइटिंग करके बैठे हुए हैं, तो इसीलिए आप प्लीज़ बुलिश मत होना। ये दोनों इंडिकेशन काफ़ी थे कि आप बुलिश नहीं होंगे और अगर आज बुलिश हुए होंगे तो आपको काफ़ी पेन हुआ होगा। तो यहाँ पर इस तरीके से आपको हमारे फ्री Telegram channel के ऊपर इंडिकेशंस मिलते रहते हैं, टाइमली अपडेट मिलती रहती है। दोस्तों, फिर हमारा एक फिर मैंने आपको दस बज के उनचास मिनट के ऊपर तकरीबन ग्यारह बजे के आसपास जो है मैंने आपको एक लास्ट अपडेट दिया दिया था। इस वक्त market जो है अठारह हज़ार दो सौ साठ के आसपास चल रहा था। तो दोस्तों ग्यारह बजे के आसपास आपको अपडेट मिला था। क्या मिला था कि भाई यहाँ पर जो है पुट राइटर्स जो हैं जो कि फ्राइडे के एक्टिव हैं, याद रखना ये पुट राइटर्स जो हैं फ्राइडे वाले एक्टिव हैं, ठीक है। तो फ्राइडे के एक्टिव जो पुट राइटर्स हैं दोस्तों, वो किसी भी हद तक इस वीकली market के अंदर, समझना ये वीकली ऑप्शंस की पोजीशंस थी जो फ्राइडे के पोजीशंस लेके बैठे हुए थे, अठारह दो सौ, अठारह ढाई सौ की पुट राइटिंग लेके बैठे हुए थे, वो हर कीमत पर हर हालत में वो लोग क्या करेंगे, वो अपनी वीकली पोजीशंस को सेव करने की कोशिश करेंगे। और यही मैंने आपको अपडेट किया था कि ग्यारह बजे के आसपास कि market दो सौ ढाई सौ के आसपास सपोर्ट लेगा, इसलिए वहां पर आप बेरिश मत होना। दोस्तों एग्जैक्टली वही हुआ, market ने एक बार दो सौ के नीचे जाने की कोशिश तो की, तीस चालीस पॉइंट नीचे तो गया, लेकिन वहां से फिर रिकवरी भी आई। और ये सब ये सब चीज़ें जो है आपको यहाँ पे अपडेट में मतलब आपको हेल्प कर रही होंगी। तो दोस्तों ओवरऑल सिचुएशन क्या है क्या नहीं वो आपको समझ में आ गया होगा, डाटा पॉइंट्स किस तरीके से हेल्प करते हैं लाइव मार्केट के अंदर। और यहाँ पर यही वो अपडेट्स थी, आप चेक कर सकते हो। यहाँ पर 11 बजे के आसपास जो है मैंने आपको अपडेट किया था कि दो सौ ढाई सौ के आसपास जो है मार्केट के अंदर सपोर्ट है और देख सकते हो आप दो बजे से लेके हैवी सेलिंग हुई, लेकिन दो से लेके साढ़े तीन बजे तक यानी कि पूरा का पूरा मार्केट इस 200 के लेवल के ऊपर ऊपर ही सस्टेन होके रह गया। तो यहाँ पर जो पुट राइटर्स थे अठारह हज़ार दो सौ और ढाई सौ वाले, उन लोगों ने अपनी जान बचाई फाइनली। अब हम देखते हैं कल मार्केट के अंदर क्या हो सकता है और एफ I I किस सिचुएशन में बैठे हुए हैं अपनी पोजीशंस कैरी करके। दोस्तों अगर मैं प्राइस एक्शन की बात करूँ तो ये प्राइस एक्शन जो है बहुत गंदा वाला बना हुआ है दोस्तों, और ये प्राइस एक्शन जो है एक चीज और इंडिकेट करता है, क्या करता है कि यहाँ पे 10 दिन का जो मूविंग एवरेज जो है ना वो 20 दिन के मूविंग एवरेज को क्रॉस ओवर कर चुका है, वो बियरिश साइड के अंदर। तो ये भी एक एक्स्ट्रा कॉशियसनेस बरतने की यहाँ पर सबसे पहले इंपॉर्टेंस हमको समझनी होगी। दोस्तों एक बड़ी रैली के बाद छोटे मोटे डेड कैट बाउंस अगर आए तो उसको इग्नोर कीजिएगा, ये भी मैं आपसे बोलना चाहता हूँ। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो है डाटा इस तरीके का ही बता रहा है, प्राइस एक्शन जो है बहुत बेयरिश है, मैं आपको समझा रहा हूँ पहले से पहले, ठीक है। और बड़ी रैली के बाद एक छोटे मोटे डेड कैट बाउंस जैसे यहाँ पे आपको दिखे, इस बड़ी रैली के बाद एक छोटे मोटे डेड कैट बाउंस दिखे आपको, ठीक है। अगर आए ये डेड कैट बाउंस तो उनको इग्नोर ही कीजिएगा, ये आपके फेवर में रहेगा, ठीक है। तो प्राइस एक्शन यहाँ पर जो अगर मैं बात करूँ, प्राइस एक्शन की बात जो है ये नेगेटिव है। बात करते हैं फटाफट से यहाँ पर जो है पोजीशंस क्या कैरी फॉरवर्ड करके गए थे बड़े प्लेयर्स, और मैंने आपको हमेशा से बोला है जो भी पोजीशंस कैरी फॉरवर्ड करके जाएंगे रिटेल traders उसके अगेंस्ट ही मार्केट जाएगी, तो रिटेल ट्रेडर हमेशा लॉस ही करते हैं। तो कल कॉल बाइंग करके गए थे रिटेल ट्रेडर अठारह चार सौ की, और आज मार्केट विद इन फिफ्टीन मिनट अठारह चार सौ के नीचे आ चुका था। और कल कॉल राइटिंग करके गए थे प्रोप्राइटर और एफ I I अठारह चार सौ के, तो ये प्रॉफिट में क्लोज हो चुकी है इनकी। तो ओवरऑल आज के दिन भी जो है बड़े प्लेयर ने ही पैसा बनाया, अच्छा पैसा बनाया, ये हम डेली बेसिस के ऊपर देखते हैं। तो हम इसको क्लोज कर रहे हैं। अब जो पोजीशन कैरी फॉरवर्ड करके गई हैं दोस्तों, मुझे अचंभा है कि मार्केट अठारह दो सौ के ऊपर क्लोज हुआ है। जनरली ये एट द मनी की कैरी फॉरवर्ड करके जाते हैं पोजीशंस बड़े प्लेयर, लेकिन आज के दिन जो बड़े प्लेयर की पोजीशंस निकली वो कैसे निकली, वो अठारह तीन सौ की कॉल राइटिंग निकली है, तो सौ पॉइंट ऊपर की कॉल राइटिंग उन्होंने क्लोज नहीं की है। और ये लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं एफ I लोग के ये इसको अठारह तीन सौ की जो कॉल राइटिंग है इसको ये वर्थलेस एक्सपायर कर देंगे। तो दोस्तों इस चीज़ को आ, समझना, और एक जो पोजीशंस हैं जो इनकी वो अभी भी बेरिश साइड की है और इन्होंने कॉल राइटिंग की हुई है एफ I और प्रोप्राइटर्स दोनों ने अठारह हज़ार तीन सौ की। तो देखते हैं कल क्या करते हैं इन पोजीशंस को प्रॉफिट में लाने के लिए ये लोग, तो देखते हैं वो कल पता लगेगा। लेकिन रिटेल ट्रेडर अभी भी जो है बाय साइड में बैठा है, कॉल बाइंग करके बैठा है अठारह तीन सौ की। तो इस वक्त जो पोजीशंस ऑप्शन में वो मैंने आपको समझा दिया है। बात करें तो यहाँ पर अब एक चीज़ इंपॉर्टेंट और है, क्या कि यहाँ पर देख सकते हो, मैंने आपको कल ही वीडियो के अंदर बताया था कि जैसे ही इनकी पाँच लाख, तीन से पाँच लाख, तीन लाख से लेकर पाँच लाख के बीच में पोजीशन बनती हैं, एक जर्क अच्छा वाला आता है दोस्तों। आज वही हुआ लाइव market में, इनकी पोजीशन छः लाख के आसपास पहुँच चुकी थी और जर्क कितना हैवी आया है वो आप देख सकते हो। जब जब इनकी पोजीशंस चार लाख से अब पहुँच जाती हैं तब तब market में जर्क आता है, इस बात का ख्याल रखना। और ये एनालिसिस आपको मैंने कल समझाई थी करके, और आज भी वही मैं आपको बता रहा हूँ कि इस वक्त जो उनकी पोजीशंस हैं वो छः लाख के आसपास है। तो मेरे हिसाब से अभी भी हमको अपसाइड की चेजिंग नहीं करनी चाहिए, क्योंकि रिटेल ट्रेडर के हमेशा market अगेंस्ट जाता है। तो रिटेल ट्रेडर इस वक्त जो है बुलिश बैठा हुआ है, एफ I लोगों ने अपनी पोजीशन बेरिश वाली बढ़ा ली है, तो ये बेरिश बैठे हुए हैं। बात करूं यहाँ पर जो प्रोप्राइटर प्रोप्राइटर जो है वो भी इस वक्त बेरिश ही बैठे हैं, डी I जो है वो यहाँ पे न्यूट्रल बैठे हुए हैं, इनका कोई व्यू नहीं है। लेकिन ओवरऑल रिटेल ट्रेडर बहुत बुलिश है इस वक्त, तो market अपसाइड जाए तो उसमें ट्रैप मत होना, ठीक है, डाटा इंडिकेट यही कर रहा है। दूसरी चीज यहाँ पर ट्रैकर जो है, ट्रैकर जो है अभी भी ट्रैकर ने कोई भी इंडिकेशन नहीं दिया है दोस्तों कि यहाँ पर market जो है रिवर्सल टू अपसाइड करेगा। अभी तक ये ऐसा इंडिकेशन नहीं मिला है हमको अपने ट्रैकर के ऊपर। फर्स्ट दिसंबर से यहाँ पर market के अंदर हम लोगों को इंडिकेशन मिला था कि market नीचे की तरफ जाएगी, यहाँ पे लिखा हुआ भी मैंने जर्क टू डाउन साइड, और आप चेक कर सकते हो वनडे के चार्ट के ऊपर एग्जैक्टली फर्स्ट दिसंबर से ही market नीचे की तरफ ही जा रही है। दोस्तों यहाँ पर हम लोगों को समझना पड़ेगा, जब तक बड़े प्लेयर अपसाइड के लिए रिवर्सल के लिए रेडी नहीं होंगे हम लोग एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। हाँ, छोटे मोटे डेड कैट बाउंस आते रहेंगे, वो सेल ऑफ होते रहेंगे, लेकिन अभी रिवर्सल टू अपसाइड नहीं मिला है। तो दोस्तों इसको मैं अभी भी यही मानूंगा कि ओवरऑल जो शॉर्ट टर्म जो ट्रेंड है वो अभी बेरिशनेस का ही है और इसको हमको इंपॉर्टेंस देनी होगी, ठीक है। ये शॉर्ट टर्म ट्रेंड की मैं बात कर रहा हूँ, ये मैं बात नहीं कर रहा कि यहाँ पर जो है अगले दिन क्या हुआ। अगले दिन के लिए मैंने आपको पोजीशन बता दी है, कॉल राइटिंग पोजीशन कैरी फॉरवर्ड करके गए हैं कौन, एफ I I, वो भी अठारह तीन सौ की, ठीक है। तो ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, मैंने आपको समझा दिया। अभी भी ये रेड में ही है हमारा जो ये इंडिकेशन मिल रहा है हम लोगों को, ठीक है। बात करते हैं फटाफट से अब option chain की। तो option chain जो है आपके सामने, अब मैं एक चीज़ और आपको समझाना चाहता हूँ कि देखिए दोस्तों यहाँ पर जो दिसंबर के एक्सपायरी के अंदर जो पोजीशंस थी वो सारी की सारी डेली बेसिस के ऊपर क्लोज हो रही थी, ठीक है। और वो भी फर्स्ट दिसंबर से आ, ये पोजीशंस आपको अपनी स्क्रीन के ऊपर क्लोज मिल रही थी और जनवरी के अंदर ये लोग पोजीशंस जो है बिल्ड कर रहे थे। आप देख सकते हो फर्स्ट दिसंबर से ही ये हाल है, ठीक है। फर्स्ट दिसंबर से positions negative negative negative, daily basis के ऊपर नेगेटिव, एक आधा दिन जो है वो पोजीशंस कैरी करके गए थे, लेकिन डेली बेसिस के ऊपर नेगेटिव ही होता है दिसंबर मंथ के अंदर। इसका मतलब प्रॉफिट बुकिंग चालू थी दिसंबर मंथ के अंदर, लेकिन आज के दिन इक्कीस दिसंबर के दिन इन्होंने क्या किया है, अपनी पोजीशन को कैरी फॉरवर्ड किया है।
तो दोस्तों पोजीशंस इसी एक्सपायरी में बनी है और ये पोजीशन शॉर्ट साइड की बनी हुई है, वो भी फ्यूचर्स के अंदर। तो इनको जो इनका जो ये फ्यूचर का शॉर्ट पोजीशन बनी हुई है वो अठारह हज़ार चार सौ के लेवल में बनी है। तो market के अंदर अब ये कहाँ पे क्लोज करेंगे इन पोजीशंस को देखने वाली बात है। अभी वो अभी जो है दिसंबर के अंदर जो एक्सपायरी में शॉर्ट बनाई है इन्होंने पोजीशंस वो होल्ड पे हैं और ये पोजीशन इस वक्त इनकी प्रॉफिट में है, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है कल देखना कि क्या इन पोजीशन को क्लोज करते हैं या नहीं करते। और अठारह दो सौ के आसपास market इस वक्त खड़ा है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है कि इसी एक्सपायरी के अंदर इनकी पोजीशंस इस वक्त बनी है, जो कि काफ़ी डरा डरा रही है मुझे पर्सनली। बाईस दिसंबर की एक्सपायरी जो है वो कहाँ होगी कहाँ नहीं होगी इसके ऊपर डिबेट नहीं करना चाहिए। इंपॉर्टेंट क्या है हम लोगों के लिए कि यहाँ पर देखो रेसिस्टेंस जो है बड़ा प्लेयर कहाँ बैठा है, ये इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। अठारह तीन सौ के ऊपर आप चेक कर सकते हो, बहुत हैवी तरीके से क्या कहते हैं ना इसको कहते हैं बहुत ज़बरदस्त कॉल राइटिंग आपको दिख रही है, एक लाख के ऊपर कॉन्ट्रैक्ट हैं और यहीं पर बड़े प्लेयर ने अपनी पोजीशन कैरी फॉरवर्ड करके गए हुए हैं। केवल तीस रुपए का प्रीमियम ऐसा है कि जो इनको यहाँ पे डीके करवाना है, तो अगर ये market को एक रेंज राउंड बाउंड भी रख सकते हैं अगर तीन सौ के आसपास, तो भी ये इनका डीके हो जाएगा, इस बात को ख्याल रखना, ठीक है। ओवरऑल अगर मैं सपोर्ट की बात करूँ तो यहाँ पर सपोर्ट जो है अठारह दो सौ का ही है अभी भी इस एक्सपायरी के लिए। लेकिन इंपॉर्टेंट क्या है, एक इंपॉर्टेंट बात मैं आपको समझाना चाहता हूँ। देखो दोस्तों, यहाँ पर कल तो एक्सपायरी हो जाएगी। अब जो हमारा ईयर एंड का वीकली जो मतलब ईयर एंड का जो हमारा वीक बचेगा ना, वो हमारा ईयर एंड का है, ठीक है। तो हमारा साल खत्म हो जाएगा यहाँ पे। और इसमें आपको एक बात समझने वाली है कि यहाँ पर जो है बहुत पुरजोर कोशिश में लगे हुए हैं सभी लोग कि यहाँ पर अठारह हज़ार का जो सपोर्ट है वो बचाने की कोशिश की जाए। यहाँ पर आज भी जो है पोजीशंस ऐड की गई हैं, ठीक है। तो याद रखना कि उनतीस दिसंबर तक market को अट्ठारह हज़ार के लेवल तक सपोर्ट मिलने की पूरी पूरी उम्मीद है, ठीक है। ये मैं आपको शॉर्ट टर्म अगले वीक के लिए भी सपोर्ट बता रहा हूँ फिलहाल। अब ये टूटेगा या नहीं टूटेगा वो हम मतलब live market में डेली बेसिस पे एनालिसिस करते ही हैं, वो हमको आपको पता ही लग जाएगा आप लोगों को। लेकिन यहाँ पर पूरी कोशिश की जाएगी दोस्तों कि अठारह हज़ार के लेवल को यहाँ पर मेंटेन किया जा सके, उसको बचाया जा सके। जैसे कि इस वीक के अंदर अठारह हज़ार दो सौ के लेवल को बचाने की कोशिश पूरी पूरी की गई पुट राइटर के द्वारा, जो कि फ्राइडे को पोजीशन जिन लोगों ने बनाई थी। तो अब समझने वाली बात क्या है, समझने वाली बात यह है कि हमको अठारह हज़ार के लेवल के आसपास जो है शॉर्ट नहीं होना है, ठीक है। और जब तक market अठारह हज़ार के लेवल के नीचे क्लोजिंग ना दे दे, याद रखना क्लोजिंग ना दे दे वनडे की, तो तब तक हम लोग इस लेवल को अठारह हज़ार के लेवल को as a base as a support level हम कम से कम दिसंबर एक्सपायरी के लिए ये मान के चलेंगे कि हाँ भाई अठारह हज़ार टूट नहीं रहा है जब तक इसके नीचे क्लोजिंग ना मिल जाए। तो दोस्तों ओवरऑल जो रेंज निकल के आ रही है ना, रेंज जो रेंज निकल के आ रही है वो अठारह हज़ार के सपोर्ट है और ऊपर अठारह हज़ार।
चार सौ के आसपास, चार सौ से लेकर अठारह हज़ार पाँच सौ के आसपास रेसिस्टेंस है। तो ये पूरे चार पाँच सौ पॉइंट की रेंज है जिसके अंदर मार्केट उछल कूद करता रहेगा। मेरे हिसाब से उनतीस दिसंबर से पहले पहले और एक्सपायरी जो है वो अठारह हज़ार के ऊपर होनी चाहिए। ये मेरा एक शॉर्ट टर्म अगले वीक के लिए व्यू है। सही होगा, गलत होगा मुझे नहीं पता। कल का व्यू मैंने बता दिया, शॉर्ट टर्म व्यू भी बता दिया मैंने, ओवरऑल प्रेडिक्शन भी बता दिया मैंने। ये क्या इंपॉर्टेंट है, इसका इंपॉर्टेंस क्या है वो भी मैंने आपको समझा दिया। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो समझ में आ गया होगा। और दोस्तों फटाफट से हम फटाफट से Banknifty के एनालिसिस भी कर लेते हैं। Banknifty ने तो आज लंका जला ही दी और कल ही हमने डिस्कशन किया था Banknifty के अंदर कि यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है और डिस्ट्रीब्यूशन को फाइंड आउट करने के लिए सिंपल हमने वॉल्यूम्स की हेल्प ली थी कल के दिन। और एक्चुअली वही हुआ कि इस रेंज के अंदर कल के दिन हमने पता लगाया था कि डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है और वो सही भी साबित हुआ। और आज के दिन मार्केट के अंदर क्या गिरावट आई है, तकरीबन हज़ार पॉइंट के आसपास की गिरावट आई है Banknifty में। तो ये मतलब डरावने वाली चीज़ है, लेकिन अब सिंपल सी एक ही बात है कि भाई जब हमको पता है तो हम सही डायरेक्शन में बैठे हैं तो इसमें कोई दिक्कत वाली बात होनी नहीं चाहिए किसी को भी। अब Banknifty के लिए जो इम्पोर्टेंट है वो इम्पोर्टेंट एक ही चीज़ बची है कि दोस्तों अब Banknifty को अपना ये जो लेवल है जहाँ से उसने ब्रेकआउट दिया था, ए ये वाला, ठीक है, ये वाला इंपॉर्टेंट जो लेवल आपको मैंने मार्क किया है अट्ठारह बयालीस हज़ार तीन सौ, ये ये है वो लेवल, ठीक है। तो बयालीस हज़ार दो सौ का लेवल है, यहीं से बार बार रेसिस्टेंस लिया, यहीं पे फिर सपोर्ट लिया। आप चेक कर सकते हो यहीं पर रेसिस्टेंस लेके नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर मार्केट ने यहीं पर सपोर्ट लिया। तो जो अब लेवल इंपॉर्टेंट निकल के आया वो अठा बयालीस हज़ार दो सौ का निकल के आया है। तो मेरे हिसाब से अब जब तक क्लोजिंग ना मिल जाए बयालीस हज़ार दो सौ के नीचे, फर्दर बेरिश मत होना। हमारा मार्केट धीरे धीरे सपोर्ट के आसपास भी पहुंच रहा है, ये भी हमको बात याद रखनी पड़ेगी। तो सपोर्ट के आसपास जब मार्केट पहुंचता है तो शॉर्ट टर्म ट्रेंड तो बेरिश का है, लेकिन सपोर्ट के आसपास पहुंच के मार्केट थोड़ा छोटा मोटा जो है डेड कैट बाउंस कर सकता है। इस बात को भी हमें ख्याल रखने वाली बात होगी। तो शॉर्ट क्या शॉर्ट नहीं करेंगे हम, कहाँ, सपोर्ट के आसपास, और रेसिस्टेंस जहाँ पे है वहां पर हम रेसिस्टेंस के आसपास शॉर्ट करेंगे तो हमको फेवरेबल रहेगा, ठीक है। तो सपोर्ट्स मैंने बता दिया आपको दोनों के, Banknifty के nifty के। आपको सपोर्ट पर मार्केट मिले शॉर्ट मत करना, ऊपर मार्केट मिले तो डेफिनेटली आप शॉर्ट कर सकते हो, लेकिन depending on the live market situation. Live market update पाने के लिए आपको फ्री Telegram channel के साथ जुड़ना होगा, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मिला हुआ है, दिया हुआ है मैंने। Thank you, thank you so much for watching this video. उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया प्लीज लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा। मिलते हैं कल अपने फ्री Telegram channel के ऊपर। Thank you, thank you so much for watching this video. Thank you.